चाइना में xiaomi ने miui fourteen release कर दिया है एंड इस miui fourteen में बहुत सारे लेटेस्ट फीचर्स को ऐड किया गया है, जैसे कि super icon, super emojis, super widgets और भी ऐसे बहुत सारे फीचर्स है miui fourteen में इंप्लीमेंट किया गया है। एंड इसी के साथ miui fourteen में बहुत सारे फीचर्स भी मिसिंग है जो मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। साथ में ये भी बताऊंगा कि miui fourteen का अपडेट चाइना में कौन कौन से डिवाइस को सबसे पहले मिलेगा एंड सबसे बड़ा सवाल, इंडिया में कब तक miui fourteen का अपडेट देखने को मिलेगा, जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग miui fourteen features के बारे में बात कर लेते हैं। तो इस बार xiaomi के जितने भी स्टॉक एप्लीकेशन है उसमें आपको लेटेस्ट आइकन देखने को मिलेगा एंड इन सभी आइकन को xiaomi ने नाम दिया है सुपर आइकन। यहाँ पर आप देख सकते हैं xiaomi का एक नोट एप्लीकेशन है एंड इन नोट एप्लीकेशन में टोटल चार आइकन देखने को मिलता है। सबसे पहले नॉर्मल जो आपके miui thirteen में वर्क कर रहा है एंड दो आइकन यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का डिजाइन देखने को मिलता है एंड चौथा काफी बड़ा देखने को मिल रहा है स्क्वायर में। तो इस तरह का चेंजेस देखने को मिलेगा आइकन्स में। एंड इतना ही नहीं, अगर आपको इनके शेप्स चेंज करना है सेम प्लेसमेंट में कर सकते हैं, वो भी वन क्लिक में। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल फोर साइज मिल जाता है, one into one, two into one, one into two and two into two. एक ही एप्लीकेशन का टोटल फोर super icon मिल जाता है एंड ये फीचर्स आपको miui fourteen में मिल जाएगा। miui fourteen की सिस्टम लॉन्चर में फोल्डर वगैरह क्रिएट करते हैं तो आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा फोल्डर को रिसाइज करने के लिए। सबसे पहले यहाँ पे रेगुलर रेगुलर की बात करें तो जो अभी आपके डिवाइस में नॉर्मल देखने को मिलता है स्मॉल साइज का कुछ इस तरह का। अगर आप यहाँ पे चेंज कर देते हैं इनलार्ज्ड में तो कुछ इस तरह का बड़ा सा आइकन देखने को मिलेगा, वो भी ब्लर इफेक्ट के साथ। तो इसमें भी काफी बढ़िया चेंजेस देखने को मिलता है एंड सबसे बड़ा चेंजेस सिस्टम लॉन्चर में ही देखने को मिलता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप अभी डिवाइस में कोई भी विडेज वगैरह ऐड करेंगे तो उसे आप डायरेक्टली यहाँ पे इस तरह से रिमूव करेंगे, बट miui fourteen के अपडेट में ऐसा नहीं है। आप डायरेक्टली कोई भी विडेज को रिप्लेस कर सकते हैं, यानी कि जिस पोजीशन में आप रखे हैं, जिस आइकन स्टाइल में, सेम चीज को आप दूसरे एप्लीकेशन के विडेज में भी अप्लाई कर सकते हैं। एंड इस चीज को xiaomi ने सुपर विडेज नाम दिया है। बात करते हैं सुपर इमोजीज की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का सुपर इमोजी आपको देखने को मिलेगा। ये अलग अलग कैटेगरी वाइज आपको मिल जाएगा, एनिमल्स का मिलेगा, नेचर का मिलेगा एक्सेट्रा, जिसे आप as a super emoji use कर सकते हैं। एंड इससे भी बड़ा चेंजेस यहाँ पे एप्लीकेशन में देखने को मिलता है। एंड इस बार आप काफी ज्यादा प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, साथ में स्टॉक एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जितने भी टिक किया हुआ है एप्लीकेशन में उन सभी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। बचा कुचा एप्लीकेशन जैसे कि camera setting, phones, Mi store, message, browsers, contacts and file को सिर्फ आप इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं, बाद बाकी आप हर एक xiaomi के एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। कम एप्लीकेशन होने की वजह से सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जाएगा। प्रीव्यूज में जितने भी ओ एस रिलीज किया था जैसे कि miui thirteen, twelve, eleven, उन सभी में आप देख सकते हैं पंद्रह से लेकर अठारह जी बी तक का स्टोरेज कैप्स करता था, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ चौदह जी बी तक का ही स्टोरेज को कैप्स करेगा। रैम भी काफ़ी बढ़िया फ्री मिल जाएगा, यानी कि आप अपने डिवाइस में हेवी टास्क, हेवी गेम को बहुत ही ईजी तरीके से खेल सकते हैं। एंड डिवाइस के स्पीड में पचास परसेंट इंक्रीज हुआ है, सिस्टम आपका पचास परसेंट स्पीड रन करेगा। इंटरनेट कनेक्शन बारह परसेंट बूस्ट हो चुका है। डेटा वगैरह शेयर करते तो वो सतहत्तर परसेंट फास्ट आप शेयर कर पाएंगे as compare to previous M I U I. M I U I fourteen में इंप्रूवमेंट की वजह से M I U I fourteen power efficient है, यानी कि सोलह से लेकर बाईस परसेंट तक का लॉन्ग लाइफ बैटरी आपको मिल जाता है। एंड सिक्योरिटी एप्लीकेशन में तो कुछ खास चेंजेस नहीं है, बट बैटरी you आई में आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का you I design मिल जाएगा, जिसमें आपका बैटरी हेल्थ बताया कि एक्सीलेंट, गुड, नॉर्मल या पुअर है। नीचे कुछ ऑप्शन भी मिल जाएगा, battery charging speed, optimize charging, auto task and schedule. In case की बैटरी ज़्यादा स्पीड चार्ज नहीं लेता है, boost charging speed and optimize charging option को यूज करके बैटरी चार्जिंग स्पीड को बढ़ा सकते हैं। एंड सबसे बड़ा चेंजेस मुझे मेमोरी एक्सटेंशन में देखने को मिलता है। डिवाइस में M I U I thirteen है तो आपके डिवाइस में सिर्फ और सिर्फ टू जी बी या three G B and off का ही ऑप्शन देखने को मिलता है मेमोरी एक्सटेंशन में, बट M I U I fourteen में मेमोरी एक्सटेंशन को फाइव जी बी तक यूज कर सकते हैं। और अब बात करते हैं M I U I fourteen के कुछ मिसिंग फीचर्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कुछ मिसिंग फीचर्स को नोट करके रखा है। सबसे पहले यहाँ पे M I U I fourteen में आपको कोई भी लेटेस्ट super wallpaper देखने को नहीं मिलता है, जबकि इससे पहले जितने भी M I U I release किया गया है सभी में आपको कुछ ना कुछ न्यू super wallpaper मिल जाता है, बट M I U I fourteen में आपको कोई भी सुपर वॉलपेपर नहीं मिलेगा। एंड ये और डिस्प्ले में भी कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलता है, नॉर्मली है। एंड ऐसे बहुत सारे वीडियोस आप देखे होंगे कि new control center M I U I fourteen में देखने को मिलेगा, बट अभी भी आपको घिसा पिटा M I U I thirteen वाला ही कंट्रोल सेंटर मिल जाता है। एंड बात रही यहाँ पे कैमरा, तो कैमरा आपको थोड़े बहुत ऑप्टिमाइज करके दिया गया है, लेकिन कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है, ओल्ड you आई के साथ ही अभी आपको जाना होगा। और अब बात करते हैं कि M I U I fourteen का अपडेट चाइना में कौन कौन से डिवाइस में सबसे पहले मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इन सभी डिवाइस को सबसे पहले M I U I fourteen का अपडेट चाइना में देखने को मिलेगा। एंड बाद बाकी डिवाइस का लिस्ट अभी तक रोल आउट नहीं हुआ है। जैसे xiaomi इससे रिलेटेड कोई भी न्यूज़ शेयर करेगा तो मेरे चैनल पे मिल जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात बात M I U I fourteen update India में कब तक देखने को मिलेगा। xiaomi ने अपने ऑफिशियली ट्विटर हैंडल पे एक पोस्ट पब्लिक किया था, Redmi Note twelve Pro Plus five G India में फिफ्थ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को रिलीज हो रहा है। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस डिवाइस के साथ M I U I fourteen India में लॉन्च होगा फिफ्थ ऑफ जनवरी। एंड कौन कौन से डिवाइस में अपडेट सबसे पहले मिलेगा इंडिया के लिए M I U I fourteen update list अलग ही देखने को मिलेगा। तो यही था एक छोटा सा वीडियो की आगे और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। पर्सनली कोई हेल्प चाहिए तो आप हमारे Telegram group को भी ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। Thank you.